प्रश्न नंबर 10। ओके चलो भाई आगे सुनते हैं। In an X-ray tube, electrons emitted from the filament carrying current I hit a target at a distance d from the cathode. याद है वो एक्सरे कैसे प्रोड्यूस करते थे? हाई एनर्जी इलेक्ट्रॉन्स को एक टारगेट मटेरियल पे गिराते थे, खूब एक्सेलरेट करके, वही पूछा उसने। फिर याद कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेज बनाया करते थे, वहीं से सवाल है एग्जैक्ट। जिसने ढंग से थ्योरी पढ़ी होगी, मास्टर की बात सुनी होगी, क्लास में भी ध्यान लगाया होगा, सुंदर कन्या की तरफ नहीं देखा होगा, उसका ये सवाल पक्का सही जाएगा। अच्छा सर, सर बाकी सब तो सुना सर, वो जो आखिरी वाला था ना सर, सुंदर कन्या, वहीं गड़बड़ हो गई, ऐसा तो नहीं हुआ? कोई बात नहीं, चलो भाई तो सही जाएगा। सुने, The target is kept at a potential V higher than the cathode, resulting in emission of continuous and characteristic X-rays. If the filament current I is decreased to I by 2, the potential difference V is increased to 2V and the separation D is reduced to D by 2. ठीक है, at a distance D, ये तो D था जो, अ, कैथोड और एनोड के बीच में होता है। पहले अपन समझें कि जब भी ऐसे, अगर तुम्हें याद हो तो ऐसे इलेक्ट्रॉन गन होती थी जहां से इलेक्ट्रॉन निकला करते थे ऐसे, फिर इसको कैथोड एनोड को ऐसे एक्सेलरेट कराया करते थे, फिर टारगेट मेटल पे गिराया करते थे, अगर तुम्हें याद हो तो। ठीक है, यहाँ देखो तो इलेक्ट्रिक फील्ड इधर चाहिए अपने, क्योंकि इलेक्ट्रॉन को एक्सेलरेट कराना है तो ऐसे बैटरी लगा देते हैं और टारगेट मेटल पे गिरते थे और ऐसे अपनी एक्सरेज प्रोड्यूस हुआ करती थी इस टारगेट मेटल के हिसाब से, यही होता था। तो ये ई ई रहता था। जितना ज्यादा करंट होगा इसका मतलब उतना ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स होंगे। बोलो क्लियर है? हाँ सर, उतने ज्यादा इलेक्ट्रॉन होंगे, मतलब करंट घटाने का मतलब, करंट घटाने का मतलब इलेक्ट्रॉन घट गए, इलेक्ट्रॉन घट गए मतलब एक्सरे जो निकल रही है वो कम हो गई, मतलब इंटेंसिटी घट गई। करंट घटाने से तो ये हुआ। दूरी से कोई फर्क नहीं पड़ रहा क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस अपना अगर फिक्स्ड है तो ई अपने आप को वैसे एडजस्ट कर लेगा। एनर्जी बढ़ती है क्यूवी, कितनी बढ़ती है? क्यूवी। यहां जो इलेक्ट्रॉन निकलता है उसकी एनर्जी यहां आके कितनी बढ़ जाती है? क्यूवी। क्या वो ही क्यूवी होती है जो एच सी बाई लेमडा में कन्वर्ट होती है? यही तो एनर्जी जो यहां पे क्यूवी से टकराते हैं, क्या वो ही एच सी बाई लेमडा में कन्वर्ट होके एक्सरे बनाते हैं? पूरा लेक्चर नहीं पढ़ा रहा हूं पर याद कर रहा हूं। अरे हाँ ना बोलना पड़ेगा भाई। हाँ सर, बात बिल्कुल सही है। ठीक, अब आगे चलते हैं, आपको बात समझ में आ जाएगी। The cut off wavelength will reduce to half. Cut off wavelength याद है, ऐसे ग्राफ बना करते थे, मैं आगे दिखाता हूं आपको, फिर पीछे ले आऊंगा। कट ऐसे ग्राफ बना करते थे, ये होती थी करेक्टरिस्टिक एक्सरे जो उसके के अल्फा के बीटा पे हुआ करती थी, और ये लेमडा याद करो, ये H C by lambda minimum वाली लेमडा होती थी जो क्यूवी के बराबर होती थी। सोच के देख, अगर वी को कर दोगे आधा तो ये लेमडा पे फर्क पड़ जाएगा। यस और नो? देखो वी का क्या करा है, वी का क्या करा है, देखो वी को डबल कर दिया है। देखो तो H C by lambda minimum equal to V, V को कर दोगे डबल तो लेमडा हो जाएगा आधा।
हाँ, तो देखो the cut off wavelength will reduce to half and the wavelength of the characteristic X-ray will remain same. जो करेक्टिक, कैरेक्टरिस्टिक एक्सरे आया करती थी, याद करो, वो के अल्फा ट्रांजिशन जो होता था वो उस मेटल जिसपे वो गिर रही है उसका 1 से लेकर 2 के ट्रांजिशन के बीच की एनर्जी हुआ करती थी। अगर आप वी को बढ़ा या घटा दोगे तो उस एनर्जी पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो के अल्फा पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पर लेमडा आधा हो जाएगा। हाँ सर, फिर कह रहा हूं थ्योरी आनी चाहिए, मैं तो अभी ऐसे एक्सप्लेन कर रहा हूं। तो लो भाई, तो ये तो लेमडा बाई 2 हो गया, पर के अल्फा में कोई चेंज नहीं आया। E equal to Q V equal to this H C by lambda, अपन सब लोग जानते हैं, पीछे दिखाई दे रहा होगा E equal to H C by lambda. Lambda को कर देंगे आधा, ध्यान से देखो, लेमडा को कर देंगे E V equal to H C by lambda. अगर V is directly proportional to lambda, V को कर देंगे डबल तो लेमडा हो जाएगा आधा। ये तो मैंने डायरेक्टली बता दिया। बोलो यस और नो। हाँ सर, बोलो क्लियर, पक्की बात। अच्छा, करंट अगर कर देंगे कम तो इंटेंसिटी भी हो जाएगी कम। If the current in filament is reduced, then emitting electron should be reduced. That's why intensity of X-ray reduced. भाई अगर आपने करंट कम कर दिया तो electron hitting the target material decreases. अगर वो डिक्रीज कर गए तो लॉजिकल है कि एक्सरे की इंटेंसिटी भी कम हो जाएगी। बोलो क्लियर है? हाँ सर, बिल्कुल सही से क्लियर है। अरे हाँ ना तो बोलना पड़ेगा भाई। हाँ सर, लो भाई तो हो गया। तो the cut off wavelength will reduce to half and the wavelength of the characteristic X-ray remain same. अगर ए सही है तो बी पक्का गलत है। हाँ, the cut off wavelength will reduce to half and the intensity of all the X-rays will decrease. हाँ, और सी सही है तो डी गलत है। तो आंसर कौन कौन सा है? ए और सी। तो जिसने लगाया होगा ए और सी उसके नंबर आए होंगे पूरे, और जिसने लगा दिया होगा कुछ और उसके आएँगे नंबर दो घटके। ओके, चलो भैया आगे बढ़ते हैं। आ रहा है JEE Advanced 2020 सेक्शन 2 प्रश्न नंबर 11 आपके सामने। ओके, लो भाई सर देखो, two identical non conducting solid spheres of same mass and charge are suspended in air. Again class में से पढ़ाई हुई चीजें हैं। Suspended in air from a common point by two non conducting massless string of same length at equilibrium the angle between the string is alpha. अगर दो चार्जेस को ऐसे लटका दो तो क्या वो ऐसे पेंडुलम ऐसे बना लेते हैं, दो ऐसे ऐसे हो जाता है ना ऐसे। उसने बोला कि अब हमने इस स्फीयर्स को एक लिक्विड में डाल दिया। जब लिक्विड में डालते हो तो याद करो जो फोर्स होता है वो घट जाता है ई आर से। याद है वन बाई फोर्स क्या होता है? One by four pi epsilon naught Q one Q two by R square. अगर कोई मीडियम में होता है तो फोर्स क्या हो जाता है? Q one Q two by four pi epsilon naught E R R square. ठीक है, तो फोर्स जो होगा किसी मीडियम में डालते ही क्या कम हो जाता है, उसका डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट जुड़ जाता है। याद है, भूल गए हो? हाँ, तो कम हो जाएगा। तो पहले देखो ए ऑप्शन और बी ऑप्शन में से electric force between the spheres reduces, तो बी तो सही है ही। कई बच्चों को कंफ्यूजन होता है कि सर जो चार्ज होता है, जो चार्जेस होते हैं उनके बीच का फोर्स चेंज नहीं होता, नेट फोर्स चेंज होता है इंड्यूस्ड चार्जेस की वजह से मीडियम में डालने से। हमें तो सर ने ये पढ़ाया था, मैं हम भी यही पढ़ाते हैं, कंफ्यूज नहीं होना। पर अगर कुछ ना बोला हो तो नेट फोर्स ही मान लेना चाहिए। हाँ, कोई अगर आपसे पूछता कि only force between two charges, ठीक है, तब फोर्स चेंज नहीं होगा, पर कुछ नहीं लिखा हो तो नेट ही मानना चाहिए, इसलिए भी। अच्छा, जब हम इसको मीडियम में डाल देंगे तो क्या इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स भी होगा और साथ ही साथ क्या बायंसी भी लगेगी। उसने बोला इधर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स चेंज हुआ, बायंसी भी लगने लगी, पर फिर भी अल्फा चेंज नहीं हुआ, फिर भी अल्फा चेंज नहीं हुआ। ओके, तो उन्होंने सोचो क्या पूछा, mass density of the sphere is इतना, the tension the string holding the sphere remains unchanged. अच्छा, उसने बोला क्या टेंशन सेम रहा पहले और बाद में। फिर उसने पूछा कि डेंसिटी ऑफ स्फीयर्स क्या है, क्योंकि हमें डेंसिटी ऑफ लिक्विड दे रखी है। तो ए और बी में तो बी सही हो गया। अब हमें एक तो डेंसिटी ऑफ बॉल्स निकालनी है और हमें देखना है कि टेंशन सेम है कि अलग है। ठीक भाई, अब आगे चलते हैं। देखो बढ़िया एनिमेशन, शानदार। लो भाई, क्या समझ में आ रहा है? हाँ सर। देखो नीचे क्या लग रहा है, एम जी, इधर क्या लगा टी, हाँ सर बिल्कुल इधर टी टी लग गया। और देखते चलो, और देखो भाई और क्या लगा, इधर लगा एफ, एफ क्या हो जाएगा K Q one Q two by R square. जरूरत नहीं पड़ेगी लिखने की, इसलिए लिख नहीं रहा हूं, नहीं तो अपन ऐसे लिख सकते हैं, ये दूरी अगर एल है तो two L sine alpha by two का होल स्क्वायर। ठीक, कोई बात नहीं। इधर अपना ये कितना, ये अल्फा है अगर, तो ये अल्फा बाई टू, तो ऊपर लगा T cos alpha by two, नीचे लगा M G F is T sine alpha by two. बिल्कुल सही, चाहे बात क्लियर है। तो एक ही क्वेश्चन क्या आ गई, T cos alpha by two equal to M G, T cos alpha by two equal to M G, और दूसरी क्या आ गई भाई, T sine alpha by two equal to electrostatic force F. अब उसकी बात बाद में कर लेंगे। चलो अब देखो इधर भी आ गई तो ठीक है। अब मीडियम में डाल दो इसको, मीडियम में डालोगे तो देखो क्या क्या फोर्स आए। देखो नीचे एम जी, टी अपना ऊपर क्या एक और लग गया रो वी जी, रो वी जी क्या है, बायंसी फोर्स, ओके। तो नीचे इफेक्टिव फोर्स क्या हो गया, M G minus rho V G, M G minus rho V G, where rho is the density of what, rho is the density of liquid, जो कि 800 दे रखी है, ठीक है। इधर लगा टी डैश टी डैश, हमने मान लिया भाई टेंशन चेंज हो गया, अगर नहीं चेंज हो रहा होगा तो सेम आ जाएगा, ठीक भाई। इधर अपने लगे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, अब मान लिया वो एफ डैश एफ डैश, बिल्कुल सही, पर एंगल सेम रहा तो देखो टी डैश टी डैश वही alpha by two alpha by two, अपनी कहानी T dash cos alpha by two is M G minus V rho g, हाँ, और F dash equal to T sine alpha by two, बिल्कुल सही। अब इन दोनों केसेस को एक साथ देखो, देखो हाँ, क्या दोनों केस अच्छे समझ में आ रहे हैं? देखो बढ़िया बने हुए आ रहे हैं स्क्रीन पे, अरे आ रहे हैं कि नहीं आ रहे? हाँ सर बहुत बढ़िया आ रहे हैं, कंफ्यूज मत हो, बिल्कुल बढ़िया पीपीटी बना के लाते हैं आपके लिए मेहनत करके, ठीक है।
और तरीका ऐसा है कि मैं कभी भी आपको अपनी बैक नहीं दिखाता ताकि मैं नजर रख पाऊं कि तुम देख रहे हो कि नहीं देख रहे हो, यस और नो, और आपको ऊपर सवाल भी करते हुए दिखाई दे जाए। ठीक है भाई, मैं जो भी यहां सामने स्क्रीन पे लिखता हूं आपको यहां दिखाई देता है। टेक्नोलॉजी है भाई, है कि नहीं? चलो भाई, तो T sine alpha by two अगर अपन यहां पे देखें तो T sine alpha by two equal to F, ये पहले केस में, और ऐसे ही T dash sine alpha by two equal to F dash. Okay, बिल्कुल सही, बिल्कुल ये तो हमें समझ आ गया। पर देखो कि अगर पहले एफ था, अच्छा दूरी तो चेंज हुई नहीं क्योंकि अल्फा चेंज हुआ नहीं, तो पहले अगर फोर्स था Q one Q two by four pi epsilon naught R square, अब एफ डैश क्या है, Q one Q two by four pi epsilon naught E R R square. E R क्या है, जो इसका डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है जो पीछे दे रखा है आपको 21। ओके, तो क्या एफ डैश और एफ का रेशो पता है? हाँ भाई, एफ डैश और एफ का रेशो कितना हो गया, वन बाई ई आर। हाँ, तो एफ डैश बाई एफ का रेशो कितना हो गया, वन बाई ट्वेंटी वन। हाँ, तो टी डैश बाई टी का रेशो आ जाएगा। देखो भाई, इन दोनों का अगर डिवाइड कर दो तो क्या F by F dash is T by T dash? हाँ, पर एफ बाई एफ डैश कितना है, one by F by F dash कितना है, ई आर। हाँ, तो बस लो आ गया। देखो फ्रॉम कूलम्स लॉ अपन जानते हैं कि भाई F equal to K Q one Q two by R square one by four pi epsilon naught Q one Q two equal to Q जो भी दे रखा हो, F by F dash is T by T dash one by four pi epsilon naught Q square by R square one by epsilon naught E R की जगह क्या आ गया twenty one Q square by R square. हाँ sir, twenty one by one. Okay, तो टी बाई टी डैश की वैल्यू आ गई 21। तो क्या T equal to 21 T dash, तो T is not equal to T dash, तो D option is wrong, D option is wrong. हाँ sir, D option is wrong. अब क्या करें, अब आगे चलो, देखो भाई, ओके डी ऑप्शन तो गलत आ गया, पर अब निकालना क्या था, एक और चीज निकालनी थी अपने को, डेंसिटी ऑफ बॉल्स। क्या निकालनी थी, डेंसिटी ऑफ बॉल्स। हाँ सर बिल्कुल निकालनी थी। अब क्या करें, देखो डेंसिटी ऑफ बॉल्स को ध्यान दो, डेंसिटी ऑफ बॉल्स पे देखो, दूसरे रिलेशन को देखो, T cos alpha by two पहले इक्वेशन में है एमजी के बराबर, क्या ये समझ में आया? हाँ। क्या दूसरे में है T dash cos alpha by two is mg minus rho VG, ये रहा। इस एम को क्या लिख सकते हैं, ध्यान से देखो, एम को लिख सकते हैं density of material into volume of material into into volume, बस इतना। तो क्या जो mg लिखा जाएगा वो लिखा जाएगा density of material into V into G, V तो दोनों में सेम है, तो देखो यही लिखा mg minus rho VG by mg, और m को क्या लिखेंगे, dv, dv। हाँ सर, m को क्या लिखेंगे, dv, फिर d is density जो अपने को निकालनी है।
अब देखो टी डैश बाई टी का रेशियो कहां से ले लो, पीछे से। क्या T equal to twenty one T dash था? हाँ, तो टी बाई टी डैश की वैल्यू क्या आ गई थी? 21। तो टी डैश बाई टी की वैल्यू वहां से रख दो, cos alpha by two, cos alpha by two cut जाएगा। ध्यान से देखो तो डी आता हुआ नजर आएगा, और ऊपर नीचे लिखोगे तो वी भी कट जाएगा। देखो अब सॉल्यूशन देखो, T dash by T equal to 21, okay, तो one by twenty one, one by twenty one is equal to one minus rho V G by D V rho G. ये कैसे करा, इसको डिवाइड कर दो तो 1 minus rho V G by M G. इसे क्या लिख सकते हैं, इसे क्या लिख सकते हैं, 1 minus rho V G by M G, और एम को क्या लिखें, rho V sorry D V G. तो वी ने वी को मार दिया, तो यहां पे भी वी ने वी को मार दिया। देखो इस इक्वेशन में बच क्या रहा है, क्या तुम्हें रो पता है? हाँ, जी ने जी को भी मार दिया, क्या निकल आया, डी। देखो तो rho by D is twenty by twenty one, और रो की वैल्यू कितनी है, रो की वैल्यू है 800, तो 800 इंटू इक्कीस बटे बीस, तो 800 से थोड़ा ज्यादा, लगभग लगभग 840 केजी पर मीटर क्यूब, 840 केजी पर मीटर क्यूब। घबराने की आवश्यकता नहीं है। हाँ सर मजा आया, बहुत बढ़िया। क्या मेरी बात क्लियर है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है। क्या ऑप्शन में 840 दे रखा है? हाँ सर दे रखा है। तो डी तो अपना गलत हो ही गया था, ए बी सही है तो ए गलत है, आंसर आ गए बी और सी। आंसर क्या आ गए, बी और सी। घबराए तो नहीं? अरे पक्का। Last question of the section 2, multiple correct का, ध्यान से सुने, आ रहा है आपकी स्क्रीन पर। अब प्रश्न नंबर 12, ध्यान से सुने। Starting at time t equals to 0 from the origin with the speed 1 meter per second, a particle follows a two-dimensional trajectory xy plane so that its coordinate are related by the equation y equal to x square by 2, y equal to x square by 2. The x and y components of its acceleration are denoted by ax and ay. तो y equal to x square by 2, तो y equal to x square by 2 कुछ ऐसा पैराबोला है जिसके बारे में ऑप्शन पूछे हुए हैं। Ax की वैल्यू क्या है? Ax equal to 1 implies that when the particle is at the origin, origin पे है तब ax अगर ये है तो ay क्या है, ये पूछा गया है। तो ax ay में रिलेशन निकालना आना चाहिए, मैथ्स है थोड़ी और दिमाग लगाना है, समझें। देखो पहली बात, अगर आप ध्यान से सोचो तो एक बात लॉजिकली होगी कि अगर पैराबोला ऐसा है और इस ट्रेजेक्टरी को अपन फॉलो कर रहे हैं तो ये बात समझ में आएगी कि t equals to zero पे टेंजेंट की तरफ ही वेलोसिटी होगी, तो वेलोसिटी तो इधर ही होगी। तो इनिशियल वेलोसिटी आपकी 1 मीटर पर सेकंड एक्स एक्सिस की तरफ ही होगी, यानी कि we x होगा 1।
T equal to zero पे। क्यों? क्योंकि टेंजेंट के अलोंग ही तो ट्रेजेक्टरी के टेंजेंट के अलोंग ही तो मूव करते हैं। Y equal to x square by two जो इक्वेशन है उसका ओरिजिन पे टेंजेंट किधर है, एक्स एक्सिस ही, तो हमारी डायरेक्शन भी उधर ही होगी। लॉजिकली समझ में आया। खैर देखो अब क्या करा, y equal to x square by two, इसको डिफरेंशिएट करो एक बार, एक बार डिफरेंशिएट करो तो लिखोगे dy by d t equal to two x d x by d t. Dy by d t is what, v y. देखो वी वाई डिफरेंशिएट करा आपने, ये इक्वेशन समझ में आई, टू ने टू को मार दिया तो वी वाई इक्वल टू क्या आया, एक्स वी एक्स। ओके, तो वी वाई और एक्स में रिलेशन आ गया, वी वाई और वी एक्स में, वी वाई और वी एक्स में क्या आ गया, रिलेशन। हाँ सर समझ आया। अच्छा सुने, अब सोचो एक बार और डिफरेंशिएट करो इसको, तो ए वाई और ए एक्स में रिलेशन आएगा, क्योंकि पीछे जो ऑप्शन दे रखे हैं उसमें ए वाई और ए एक्स में पूछा है उसने कि ए एक्स इतना तो ए वाई कितना, इसलिए वो जरूरी है, या ए एक्स जीरो तो ए वाई कितना, या ए एक्स जीरो तो वी वाई कितना, इसलिए हमें जरूरी है दोनों रिलेशन निकालना। ठीक, तो एक तो ये हो गया, दूसरा सुने से फिर डिफरेंशिएट करें, डिफरेंशिएट करोगे तो वी वाई का डिफरेंशिएशन तो आ जाएगा ए वाई। ओके, और समझो एक्स को एज इट इज रखो और वी एक्स को डिफरेंशिएट करो, इसको ढंग से लिखता हूं, कैसे लिखेंगे, d v y by d t, इधर पहले एक्स को कर लो तो d v x by d t plus x का d x by d t into v x. समझ में आ रहा है क्या कर रहे हैं? तो ये बन गया ए वाई, ये बन गया वी एक्स और ये हो गया ए वाई। तो A y equal to x A x, sorry ये ए एक्स आया, x A x v x square. क्या ये रिलेशन समझ आया ए वाई और ए एक्स में? हाँ, बोलो क्लियर। अब उसने बोला, पहला ऑप्शन देखना पीछे, उसने बोला कि ओरिजिन पे, देखो पहला ऑप्शन क्या है, देखो ध्यान से देखो, पहला ऑप्शन क्या है, देखो भाई, x one implies that when the particle is at origin, अगर ए एक्स वन है और पार्टिकल ओरिजिन पर है तो ए वाई वन होगा। अब देखो इस रिलेशन को देखो यहां, पार्टिकल ओरिजिन पे मतलब ये तो जीरो हो गया, हाँ बिल्कुल सही। अगर ये जीरो हो गया, भाई अगर आप ध्यान से देखो तो आपको समझ में आएगा कि उसने क्या बोला। उसने बोला कि अगर ए एक्स वन है ओरिजिन पे, ओरिजिन का मतलब एक्स जीरो, और वी एक्स कितना है, वी एक्स ओरिजिन पे कितना है, जब ओरिजिन पे थे अपन वन। अब इन तीनों चीजों को यहां डालो तो ए वाई क्या आ रहा है, वन, यानी कि ओरिजिन पे जब पार्टिकल बिल्कुल सीधा है इधर की तरफ तो ए वाई कितना है, वन, अगर ए एक्स वन है। बिल्कुल सही बात। तो यानी कि क्या पहला ऑप्शन सही हुआ? बिल्कुल सही हुआ। अब देखो ऑप्शन देख के इसमें करना पड़ेगा। ऑप्शन देखो ए एक्स जीरो, देखो ए एक्स जीरो दो में दे रखा है, इसको समझना अच्छे से। अगर ए एक्स जीरो है implies A Y equal to one metre per second square at all times. उसने बोला कि ओरिजिन पे नहीं, अगर ए एक्स जीरो है तो ए वाई हमेशा, ए एक्स अगर जीरो है तो ए वाई हमेशा वन होगा। अब ये कैसे सिद्ध करें, देखो ध्यान से।
लॉजिकली समझो, इसी इक्वेशन समझ में आ जाएगा। देखो ध्यान से, अगर आप बहुत ध्यान से देखो तो ax जीरो है, क्या this implies vx equal to constant? Okay, अच्छा x इक्वल्स टू जीरो पर, x इक्वल टू जीरो पर vx क्या है? वन। पर vx, ax जीरो मतलब vx चेंज हो नहीं सकता, मतलब vx इक्वल टू वन। हाँ, तो अगर ax जीरो तो ये टर्म जीरो और vx हो गया वन। अगर ax हमेशा जीरो है तो vx पक्का कांस्टेंट रहेगा, जो कि इनिशियली वन था तो वन ही रहेगा, तो ये भी चेंज नहीं हो रहा, ax तो जीरो है ही, तो ay इक्वल टू वन ऑलवेज। हाँ, तो B is also correct, B is also correct. हाँ सर, बी भी समझ में आ गया, बिल्कुल सही, मौज आ गई सर। अब सुनो तीसरा ऑप्शन क्या है, देखते हैं फटाफट फटाफट। Ax equals to zero implies that at t equal to 1, पहले c पे आते हैं, at t equals to 0 the particles velocity points in the x direction. हाँ, ये तो हमने पहले ही सिद्ध कर लिया था। क्यों x डायरेक्शन में क्यों पॉइंट कर रही है? क्योंकि टेंजेंट उधर ही है ट्रेजेक्टरी का, तो उधर ही होगा, तो c भी सही है। और यार a भी सही, b भी सही, c भी सही। D क्या है? Ax अगर जीरो है तो ay वन है, ये हमें समझ में आ गया। Implies that at t equal to 1 the angle between the particles velocity and the axis is 45. Okay, यानी कि अगर तुम ध्यान से देखो तो तुम्हें समझ में आएगा कि ये तो हो ही गया अपना option B is correct, option C is correct. D वाले को देखते हैं। देखो अगर अपन देखें तो किसी भी टाइम पर जब ax जीरो है तो ax zero implies v equal to vx equals to one और ay equal to one. क्या ठीक? उसने बोला कि अच्छा एक और पीछे रिलेशन था, क्या था देखो, जो अपन ने सबसे पहले निकाला था, देखो कौन सा, ये वाला, vy equal to x vx, vy equal to x vx। Okay, अब समझो कि vy equal to x vx, vy अगर अपन किसी भी टाइम t पर देखें तो क्या tan theta is equal to vy by vx, but what is vy by vx, that is equal to x। हाँ अच्छा, उसने वैल्यू कितनी दे रखी पीछे देखो, वन, तो उस उस समय tan थीटा भी क्या हो गया, वन, मतलब एंगल कितना हो गया, 45। अरे इन्होंने 45 ही तो बोला हुआ है। उन्होंने बोला कि अगर x जीरो हो, अगर x जीरो, खैर उससे तो जरूरत नहीं पड़ रही अपने को, क्या vy equal to x vx, तो किसी भी टाइम t पर क्या tan थीटा होगा vy by vx पार्टिकल का? हाँ, और vy by vx की वैल्यू कितनी है, x, तो x के बराबर रख दो, पर x कितना है, वन, तो tan थीटा कितना हो गया, 45, मतलब थीटा कितना हो गया, 45, तो आंसर आ गया। तो क्या इस सवाल के चारों ऑप्शन सही थे? हाँ।